नमस्कार फ्रेंड्स, मैं सुनीता आप सबका स्वागत करती हूँ मेरी SHAHI PHODNI किचन में। आज मैं आपको दिखा रही हूँ कॉलीफ्लावर मटर की सब्जी या Matar Cauliflower की सब्जी, कुछ भी आप बोल सकते हो। तो आइए रेसिपी को शुरुआत करते हैं। रेसिपी को शुरुआत करने से पहले मैं आप सबको एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, जिन लोगों ने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।
एक कढ़ाई रखिए, कढ़ाई में डालिए थोड़ा सा तेल। तेल गर्म होने के बाद साफ धो के रखा हुआ ये कॉलीफ्लावर है, फूलगोभी, वो इसमें डालना है। इस तरह से करने से इसके न्यूट्रिशन जो है ये इसी में रहते हैं। अगर आप उबालोगे, हर चीज़ आप उबालोगे तो इसके न्यूट्रिशन जो है वो ख़त्म हो जाते हैं। इसलिए इसको हल्का सा भून लेना है। इसको थोड़ा सा ढकिए क्योंकि छींटे उड़ रही थी, इसलिए मैंने थोड़ा सा ढक के रखा। तीन चार मिनट इसे अच्छे से मीडियम आंच में भून लेना है। इससे इसका स्वाद जो है बहुत बढ़ जाता है। इसकी खुशबू भी बहुत आती है भूनने की। ये मैंने निकाल दिया। इसका थोड़ा सा कलर चेंज होने के बाद इसे निकाल दीजिए। मैं एक बार दिखाती हूँ। ये देखिए, इस तरह से होने से इसको निकाल दीजिए। ये है सौ ग्राम होगा, ज़्यादा से ज़्यादा सौ ग्राम कॉलीफ्लावर है। तेल, उसी तेल में आप डालिए जीरा, राई, करी लीव्स। अब इसमें डालते हैं थोड़ी सी हींग। हींग के बाद में डालेंगे दो कटे हुए प्याज। इस प्याज में ही मैंने दो हरी मिर्च बारीक कट कर कर डाली है। दो प्याज, दो हरी मिर्च मैंने डाला है। अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हो तो हरी मिर्च थोड़ा सा ज़्यादा डालना। इसे भी भून लेते हैं। प्याज ट्रांसपेरेंट होने के बाद में ही हम डालते हैं एक टमाटर। ये थोड़ा सा बड़ा टमाटर था तो मैंने थोड़ा सा रख दिया है साइड में, क्योंकि बहुत कम कॉलीफ्लावर लिया है मैंने। अंदाज़ा से सौ ग्राम ही कॉलीफ्लावर होगा। प्याज टमाटर भूनने के बाद इसमें डालते एक चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट, अदरक लहसुन पेस्ट मैंने डाल दिया। ये सब्जी को बहुत टाइम नहीं लगता है, बहुत जल्दी बन जाती है। अब हम इसमें डालेंगे बाकी की सामग्री। ये नमक डाल दिया स्वादानुसार, थोड़ी सी हल्दी। अगर आपको चाहिए तो आप लाल मिर्च पाउडर भी थोड़ा सा डाल सकते हो, क्योंकि हमारे घर में कम तीखा खाते हैं तो मैंने लाल मिर्च नहीं डाला। एक डेढ़ चम्मच जीरा पाउडर, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर मैंने इसमें डाल दिया है। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सारे मसालों को थोड़ा सा पकने देते हैं। गैस थोड़ा सा लो फ्लेम में ही रखिए। ये मैंने डाला एक चम्मच बेसन। बेसन इसलिए डाला है, अगर आपको हल्का सा ग्रेवी चाहिए तो बेसन की वजह से थोड़ा सा गाढ़ापन इसे आता है। बहुत मसाले मैंने नहीं डाले हैं। ये है दही, डेढ़ चम्मच दही मैंने डाल दिया। इसे मिक्स करके गैस का फ्लेम लो करके इसको ढककर रख देते हैं एक आध मिनट के लिए। सारे मसालों को अच्छे से पकने देते हैं, फिर ही डालते हैं दूसरी सामग्री। एक आध मिनट के बाद ढक्कन खोल दिया मैंने, थोड़ी सी शक्कर मैंने डाली है। शक्कर ऑप्शन है, अगर आपको चाहिए तो ही शक्कर डालिए। बहुत थोड़ा सा शक्कर मैंने डाल दिया इसमें, आप गुड़ भी डाल सकते हो।
इसके बाद में मैंने डाला कॉलीफ्लावर जो हमने भून के रखा था। ये है मटर, मैंने फ्रोज़न मटर यूज़ किए हैं। आप फ्रेश मटर भी ले सकते हो, पर फ्रेश मटर लेके आप उसे हल्का सा उबाल के फिर इसमें डालिए, तब ये जल्दी बन जाता है, नहीं तो मटर पकने में टाइम लगता है। यह है कसूरी मेथी, थोड़ी सी कसूरी मेथी भी मैंने इसमें डाली, मिक्स कर लेती हूँ। अब इसमें डालते हैं किचन किंग मसाला। यह है किचन किंग मसाला, ये बाज़ार का किचन किंग मसाला है। अच्छे से मिक्स कर लेना। ये आप टिफ़िन के लिए बना सकते हो क्योंकि ये बहुत झटपट बन जाती है। अब मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा पानी, बहुत थोड़ा सा पानी मैंने डाला है। पानी डालकर इसे ढककर पकाते हैं। तीन से चार मिनट इसे पकाना है। तीन चार मिनट के बाद इसे खोल कर देखिए, एक बार चेक कीजिए, अगर सब्ज़ी पक गई है तो गैस ऑफ़ कर दीजिए, नहीं तो एक आध मिनट और आप पका सकते हो। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ आपके फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ मेरी रेसिपी शेयर कीजिए। ये हमारी सब्ज़ी रेडी हो गई है, मैंने गैस ऑफ़ कर दिया है। मेरी रेसिपी देखने के लिए धन्यवाद।